कांग्रेस के कद्दावर विधायक बृहस्पति सिंह इस वक्त हमारे साथ हैं। बृहस्पति और टीएस का प्रकरण पिछले दिनों विधानसभा में काफ़ी जोर शोर से उठा और कांग्रेस की राजनीति के अंदर भूचाल आ गया। क्या वो भूचाल थम गया है या अंदर खाने को चल रहा है, इसी पर चर्चा करते हैं बृहस्पति सिंह से। जो सदन में आपने खेद व्यक्त किया उसके बाद ये कहा गया कि मामले का पटाक्षेप हो गया है, लेकिन उससे पहले आपने संगीन आरोप लगाए।
देखिए, जो भी घटनाक्रम हुआ, घटना कैसे हुई, घटना कहाँ हुआ, हमने कहाँ क्या बोला, सदन के बाहर क्या बोला, पार्टी के अंदर में क्या बोला और पवित्र सदन में क्या बोला, सभी आप लोगों से कुछ छुपा नहीं, सभी लगातार आपने कवरेज किया है। लेकिन हमारी अंतिम जो बातें हैं, हम सब जो बात कहते हैं वो छत्तीसगढ़ के पवित्र सदन में जो बोलते हैं, हम लोग सच जो बोलते हैं वो सब लोग आप लोग रिकॉर्ड करते हैं, सभी मीडिया चैनल करता है, वहाँ तक कि उस सदन के अंदर में कोई इशारा करता है, कोई बोलता है, तब भी आप लोग उसको कोड करते हैं। तो हम लोगों ने छत्तीसगढ़ के इस पवित्र सदन में जो छत्तीसगढ़ का 3 करोड़ जनता का प्रतिनिधि बैठते हैं, छत्तीसगढ़ सरकार बैठती है, विपक्ष बैठता है और सारे प्रेस के लोग उस पर नज़र रखते हैं, पैनी नज़र रखते हैं, वहाँ हमने छत्तीसगढ़ में अपनी जवाब दे दिया है और हमने जो वक्तव्य दे दिया है और इसके आगे मुझे कुछ नहीं कहने का।
अच्छा, तो मतलब जो पहले आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी वो सारी चीज़ें खारिज हो गई।
देखिए, जब जब जो जैसी बातें थी, जैसी परिस्थिति थी, हमने बोला था और हमने हमारा जवाब हमने अंतिम में आपको जो दिया है, पवित्र सदन में जो कहा है उसकी लिखित में भी दे दिया। आप संधि विच्छेद करके देख लें, पढ़ लें, समझ लें। हम तो आदिवासी हैं, बहुत ज़्यादा बोलते नहीं, बहुत पढ़ते नहीं है, बहुत पढ़ने का नहीं है, लेकिन हम इतना जानते हैं कि जो हमने पवित्र सदन में बोला है वही मेरा जवाब है और वही हमने प्रदेश कांग्रेस कार्यालय को भी सौंप दिया है।
नहीं नहीं, आप तो बहुत बोलते हैं। <laughs> अच्छा, सोशल मीडिया पे देख रहा हूँ कि जब आपके खेद व्यक्त करने के बाद सरगुजा के खास तौर से जो कांग्रेस से जुड़े हुए नेता हैं और माना जाता है कि बाबा खेमे के नेता हैं, वो लोग आपको लेकर के बहुत सारे कमेंट्स कर रहे हैं कि आइए काले झंडे दिखाए जाएंगे, स्वागत किया जाएगा, चाहे रास्ता तो इधर से होकर के ही, मतलब सिर्फ लोकतांत्रिक तरीके से नहीं बल्कि अलोकतांत्रिक तरीके से भी इस तरह की कमेंट्स हो रहे हैं।
देखिए, स्वतंत्र सबकी अधिकार है। जो माओवादी हैं अपनी विचारधारा रखते हैं, जो आतंकवादी हैं अपने विचार की लड़ाई लड़ते हैं, जो राजनीतिक है अपने विचार की लड़ाई लड़ते हैं, जो किसान है अपने विचार रखते हैं। और हम चूँकि सभी ये आम जनों से चुनकर आते हैं, अपने क्षेत्र की जनता के लिए हम क्या कर सकते हैं, हमको करना चाहिए। बाकी तो बापू की भी हत्या हुई, महात्मा गांधी की भी हे राम कह के हत्या हुई, नाथूराम गोडसे ने किया, बहुत सारे लोगों की हुई। जो देश की आज़ादी के लड़ा उन लोग सपूतों को भी कई लोग शहीद हुए। तो अगर हमारे शहीद होने से अगर लोगों को आत्मा में शांति मिलेगा, और लोगों को क्षेत्र के विकास होगा तो मैं उससे पीछे मैं नहीं हटूंगा। कौन क्या बोलता है बोलने दो, मैं नहीं मानता। कुछ शरारती तत्व होते हैं जो महाराज टीएस सिंहदेव और मेरे बीच में दूरी बनाना चाहते हैं, वो लोग ऐसे कुछ भाजपा के षड्यंत्रकारी हैं जो लोग मेरे और उनके बीच में दूरी बढ़ाने के लिए इस तरह के सोशल मीडिया में चला रहे हैं। वो कांग्रेस के नहीं हो सकते, न टीएस सिंह के नहीं हो सकते, न ही मेरे हो सकते। वो हमारे बीच में खाई बनाने के लिए काम कर रहे हैं और उनको सोच कभी भी सफल नहीं होगा। ये हमेशा हम सब कांग्रेस के लोग एक होकर कांग्रेस की सरकार चलाएंगे और अच्छे से चलाएंगे।
अच्छा, ये भी है चर्चा कि अब चूंकि आप एक बड़े नेता के तौर पे इस घटना के बाद उभरे हैं सरगुजा की राजनीति में, तो वहाँ के समीकरण कैसे होंगे?
देखिए साहब, जिस दिन 99 में मेरा नक्सलियों ने अपहरण किया था, मेरी गन ले गई थी, गांव में कई लोगों की हत्याएं हो गई थी, कई लोग जलाए गए थे, मारे गए थे, कई लोगों की डेथ बॉडी टुकड़े टुकड़े काट दिए गए थे। उस दिन भी मेरे साथ जब घटना हुआ था, उस दिन भी हमारे विपक्ष के लोग यही सवाल उठा रहे थे कि आप लोकप्रियता हासिल करने के लिए इस तरह का कृत्य किया है। मैं कहता हूं कि अगर मैं लोकप्रिय करने के लिए मेरे साथ ऐसी घटना वारदात होता है, हमारे लोगों को टुकड़े टुकड़े काट दिए गए थे, घर घर जला दिए गए थे, ऐसी अगर लोकप्रियता हासिल करें तो वो लोकप्रियता वो ऐसे बोलने वालों को भी मुबारक हो।
नहीं, लेकिन अभी सरगुजा की राजनीति में क्या होगा? कांग्रेस के अंदर आप लोगों के बीच में एक विवाद दिखी है,
कुछ नहीं हो रहा। कांग्रेस के अंदर में कहीं कोई विवाद नहीं है और नहीं पहले था। घटना घटी, उसके खिलाफ प्रशासन ने पुलिस प्रशासन ने कार्रवाई की, उनको बहुत धन्यवाद देता हूँ, सरकार को भी धन्यवाद देता हूँ।
लेकिन जब वो लौटे तो फूल माला के साथ स्वागत किया गया खूब जोरदार तरीके से।
वो तो देखिए क्या होता है कि जो जिसके समर्थक होते हैं उसका स्वागत करते हैं। अगर 10 लोगों की आप हत्या करके भी जाओगे, निकल के जाओगे, बिहार में देखते हो कई लोग कई घर जला देते हैं, कई दलितों के घर जला देते हैं, उड़ा देते हैं।
हाँ।
इसके बाद जब जेल से निकलते हैं लोग फूल माला स्वागत करते हैं। तो ऐसे स्वागत करने वालों की भी संख्या कम नहीं होता है। आज आप बस्तर में देखिए, लगातार हमारे ऐसे पुलिस के जवानों के ऊपर, भोले भाले आदिवासियों के ऊपर हत्या हो रहा है, लगातार घटना हो रहा है। वहाँ जब पुलिस छावनी हम लोगों ने डाला, पुलिस का कैंप डाला, तो उस समय वहाँ के लोगों ने विरोध कुछ किया और तो कुछ घटनाएं हुई। उसके बारे में भारतीय जनता पार्टी के सारे छत्तीसगढ़ के नेताओं ने कहा कि वहाँ से फोर्स हटा लेना चाहिए, वहाँ के लोगों के साथ गलत हुआ है, वहाँ पुलिस को हटाना चाहिए। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि ऐसे लोगों के समर्थकों की कमी नहीं है। महात्मा गांधी ने क्या गुनाह किया था? देश की आज़ादी दिलाया ना, लेकिन नाथूराम गोडसे ने हत्या किया और उसके भी कई अनुयायी उसके मंदिर बना रहे हैं, नाथूराम गोडसे जिंदाबाद कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों के लिए कमी नहीं है। देश में जितने जो देश को बांटने का काम करते हैं, समाज को तोड़ने का काम करते हैं, देश में अशांति फैलाने का काम करते हैं, ऐसे लोगों की कमी नहीं है। और ऐसे लोग अगर हैं तो उनको ऐसी माला मुबारक हो।
अच्छा, लेकिन आप ये डिमांड करेंगे कि कांग्रेस पार्टी से निकाला जाए?
जो भी बातें हमको कहना है पार्टी फोरम के अंदर मैं कहूँगा, जो सारी बातें।
अच्छा, आखिरी सवाल कि आपके और टीएस सिंह देव सबसे बड़े नेता रहे हैं सरगुजा संभाग के, आज क्या स्थिति है?
देखिए, टीएस बाबा हमारे सरगुजा के राजा हैं, कई पीढ़ियों से इनके बाप दादे राजा रहे हैं और हम लोग उनके प्रजा रहे हैं, तो उनका दिल बड़ा होना चाहिए और अगर राजा का दिल बड़ा होगा तो प्रजा अपने आप उनको सम्मान करेगा और करता रहेगा।
आप अभी आपका और उनका क्वेश्चन कैसा है?
मेरा और राजा की कोई लड़ाई नहीं हुई है, हम उनके बराबर कैसे हो सकते हैं? वो हमारे राजा हैं और हम उनके प्रजा हैं, तो हमको एक प्रजा के रूप में सम्मान मिलता रहेगा, हम राजा के रूप में हमेशा उनको सम्मान करते रहेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो ये थे बृहस्पति सिंह जो कह रहे थे कि टीएस सिंहदेव कई पीढ़ियों से वहाँ पे राज करते रहे हैं और हम उनकी प्रजा रहे हैं। अगर राजा सम्मान करेगा तो प्रजा भी सम्मान करेगी। रायपुर से रुपेश गुप्ता।